बिग बॉस के घर से एक इंटरेस्टिंग खबर आ रही है। जी हाँ, बिग बॉस के घर के कुछ सदस्य जो हैं बाहर गाड़ी में घूम रहे हैं। आप सोचेंगे अभी तो शो खत्म नहीं हुआ, फिनाले बाकी है, तो आखिर ये रस्तों पर आए कैसे? तो मैं हिना कुमावत Film Window पर आपको यही इंटरेस्टिंग खबर बताने जा रही हूँ। दरअसल घर के अंदर जो सुनने में आ रहा है वो यही है कि deepikapaduke जो है एक task के लिए गई थी और जब वो task के लिए गई थी तो उस task में जो जीता था उस टीम को दीपिका के साथ ड्राइव पर जाने का मौका मिला। और ये सब जो है फिल्म सिटी में घूमते हुए नजर आए। सब में से मैं आपको बताऊंगी कौन से चार कंटेस्टेंट है, सभी नहीं जीते थे, चार लोगों को मौका मिला। तो ये सभी, ये जो चार कंटेस्टेंट है दीपिका के साथ फिल्म सिटी में ओपन जीप में घूमते हुए नजर आए। और फिल्म सिटी वही जगह है जहां पर बिग बॉस की शूटिंग हो रही है, सेट लगा हुआ है। तो ये सभी जो है ओपन जीप में घूमते हुए नजर आए। तो उस task में जो है जो जीता था उसमें थे शहनाज, shefalizariwala, आरती और विशाल आदित्य सिंह। या खबर यह आ रही है कि शहनाज जीती थी और उसको मौका दिया गया था कोई भी तीन सदस्य चुनने का। तो विशाल आदित्य सिंह जो है वो ड्राइवर सीट पर बैठे हैं, उनके बगल वाली सीट पर बैठी हैं deepikapaduke और ओपन जीप है और पीछे जो तीन लड़कियां खड़ी हैं वो है aartisingh, shefalizariwala और shehnaazgill. और ये सभी जो है, ये एक तस्वीर जो है वायरल हुई है सोशल मीडिया पर। आ, उस तस्वीर के बाद जो है इस तरह की अटकलें लगाई जा रही है कि ये घर की सही तस्वीर है और इसी तरह की खबर आ रही है कि जब ये task जीते थे तो इन सबको मौका मिला है। मतलब पंद्रह हफ्ते बाद खुली हवा में बाहर घूमना गाड़ी में बैठकर, तो मुझे लगता है ये सब भी बोर हो गए थे घर के अंदर। कल ही बिग बॉस ने ऐलान किया था कि अब कुछ ही हफ्ते रह गए हैं, अब task काफ़ी इंटरेस्टिंग होते जाएंगे और जो है कुछ खास होने वाला है, खास होने वाला है। तो मुझे लगता है उनका इशारा इसी खास की तरफ था। हम आज कॉमेडी नाइट भी देखेंगे, फिर दीपिका के इस task में जो जीतेगा उनके साथ जो है LONG DRIVE पर जाने का मौका मिलेगा। फिर दीपिका जो है फिल्म chhapaak की प्रमोशन के लिए घर के अंदर गई थी, लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग task उन्होंने हैंडल किया और उसमें जो जीतने वाले को इतना बेहतरीन मौका मिला। तो जब ये लोग पंद्रह हफ्तों बाद घर से बाहर निकलेंगे ये लोग, तो मुझे लगता है कि ये लोग जितने खुश होंगे उतना ही उन्हें देख कर बिग बॉस के व्यूअर्स भी खुश होंगे। तो आपको क्या लगता है कि ये task कैसा रहेगा? आप चाहते हैं कि ये देखा देखने को मिले या सिर्फ ये खबर है? ये खबर हालांकि जो है बहुत ही विश्वसनीय, मैं कहूँ तो कंफर्म सूत्रों से पता चली है। तो आपको क्या लगता है कमेंट ज़रूर कीजिएगा, लेकिन कमेंट से पहले जो है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।